चोर तक का सफर करेंगे तो अपनी शीट बैल्ट बांध लीजिए क्योंकि हमारा ये सफर बहुती रोमान चको और खत्रों से भरा होने वाला है तो चलिए प्रित्वी की सतय से ओडान भरते हैं और ब्रह्मान के आखरी चोर की ओर चलते हैं जैसे जैसे हम प्रित्वी की सतय से ऊपर उठते जा रहे हैं वैसे वैसे हमें प्रित्वी की सतय ब्लू स्फेयर की तरह दिखने लगी है ये है इंटरनेशनल स्पेस इस्टेशन इंसानों द्वारा स्पेस में बनाई गई सबसे बड़ी चीज ये 27,580 किलोमिटर प्रति घंटे की रफ्तार से प्रित्वी के चकर काट रहा है जो की प्रित्वी की सता से लगबग 400 किलोमिटर उपर है और ये 24 घंटे में लगबग 16 बार प्रित्वी के चारों उर घूम जाता है जैसे ही हम International Space Station से और उपर जाते हैं तो हमें इंसानों द्वारा बनाई गई कुछ और चीज़े दिखाई देती है सैटलाइट्स अंतरिच में इंसानों द्वारा भेजी गई हजारों सैटलाइट्स प्रिथवी का चक्कर काट रही है सैटलाइट्स का अंतरिच में एक जाल सा बिचा हुआ है चलिए और उपर चलते हैं इतने उपर से प्रिच्वी का नजारा तो देखिए कितना खूब सुरत लग रहा हमारा ये नी लग रहा वैल हम पहुँच चुके हैं चांद के पास हमसे पहले यहां पर 12 एस्ट्रोनॉट्स आ चकोई हैं जिन में नील आमस्टॉंग पहले व्यक्ती थे जो इसकी सतय पर उत्रे थे और उनके पैरों के निसान आज भी चांद की सतय पर देखे जा सकते हैं चांद पर कोई वाई मंडल नहीं है इस वजए से ये निसान सद्यों तक ऐसे ही बने रहेंगे हम अभी अपने घर से लगबग 4 लाग किलोमीटर दूर हैं और चंद्रमा से हमारा ग्रा कुछ इस तरह का दिखाई देता है ऐसा लग रहा है जैसे अंत्रिच में एक ब्लू मार्वल रखी हो चांद की सतह एक बैटल फिल्ड की तरह लग रही है जिसने पिछले अर्बों सालों से कॉमेट्स और एस्टरॉइड्स की मार को जहला है चांद का कोई वाई मंडल नहीं है जो की कॉमेट्स या एस्टरॉइड्स को स्पेस में ही जला दे सौभाग्य से हमारे प्रित्वी का वाई मंडल है जो हमें स्पेस से आने वाले खतरों से बचाता है चलिए अंत्रिच में एक लंबी छलांग लगाते हैं ये है हमारे सौर मंडल का सबसे चमकीला ग्रह वीनस इसको प्रित्वी की छोटी बहन बोला जाता है क्योंकि ये प्रित्वी की ही तरह रौकी प्लानेट है जिसकी ग्रेवटी लगबग प्रित्वी के ही समान है लेकिन ये ग्रह एक नर्क की तरह है क्योंकि इस पर होती है भयंकर बारिस पानी की नहीं बल की एसिड की इसके एट्मासफियर में जो बादल दिखाई दे रहे हैं वो सल्फियरुक एसिड के हैं हमारे सौर मंडल में सिर्फ वीनसी एक मात्र ऐसा ग्रह है जिस पर सबसे ज़्यादा ग्रीन हाउस एफेक्ट होता है सूर की गर्मी इस पर आती तो है लेकिन वापस नहीं जा पाती जिस वज़े से हीट इसके एट्मासफियर के अंदर ट्रैप होकर रह जाती है यही कारण है कि सुक्र ग्रह हमारे सौर मंडल का सबसे गर्म ग्रह है जिसका तापमान 465 डिग्री सेल्चियस है इसकी सतर पर काफी मात्रा मजवाला मुखी मौझी मौझूद है जो इस ग्रह को और ज़्यादा खतरनाक बनाते है इस एंगरी प्लानेट पर कुछ भी सर्वाइव नहीं कर सकता चलिए अपनी जर्णी को और आगे बढ़ाते हैं यह सूर के सबसे पास मौझूद ग्रह मरकरी इस ग्रह की धर्ती हमारे चंद्रमा जैसी नजर आती है जिस पर बड़े बड़े गड़े मौझूद है इस ग्रह के दिन और रात के टेंप्रेचर में बहुत ज़्यादा डिफ्रेंस है रात के समय में इसका तापमान माइनस 170 डिग्री सेल्सियस पहुँच जाता है तो दिन के समय में 400 डिग्री सेल्सेस को भी पार कर जाता है चलिए आगे बढ़ते हैं ये है हमारा भगवान यही है जो अपनी उर्जा से प्रिथवी पर जीवन को चला रहा है अगर ये न होता तो हम न होते प्रिथवी से लगबग 150 मिलियन किलोमीटर दूर मौजूद ये तारा इतना बड़ा है कि इसमें लाखों प्रिथवियां समा जाएं सूरे इतना भारी है कि इसकी ग्रेविटी पूरे सॉलर सिस्टम को कंट्रॉल कर रही है इससे निकलने वाली लप्टाएं इतनी बड़ी होती हैं कि सूरे की सतय से हजारों किलोमीटर ऊपर तक चली जाती हैं चलिए अपनी यात्रा को आगे बढ़ाते हैं ये है प्रिथवी का सबसे नजदी की ग्रह मंगल इसकी धरती लाल है इस वज़े से इसे लाल ग्रह भी बोला जाता है वैग्यानिक मंगल ग्रह के बारे में जानने के लिए बड़े ही उत्सुक हैं क्योंकि वैग्यानिक कहीं न कहीं ये अनुमान लगाते हैं कि मंगल ग्रह हमारा पास्ट है वैग्यानिक मानते हैं कि अतीत में मंगल की धर्ती पर जीवन फला फूला होगा मंगल की धर्ती पर भी सागर मौजूद थे, नदियां मौजूद थी, इसका खुद का एक एट्मोसफियर था लेकिन आज ये ग्रव वीरान और बंजर पड़ा है आज वैग्यानिक इस ग्रेपर सूच में रूप में ही सही, बैक्टिरिया के रूप में जीवन खोजने में जुटे हैं और वैग्यानिक इस ग्रेपर भविश्य में बस्तियां बसाने की सोच रहे हैं अगर हम मंगल पर आए हैं तो हम इसे कैसे मिस कर सकते हैं ये है Olympus Mons, एक प्राचीन ज्वाला मुखी, मंगल की धर्ती पर ज्वाला मुखी से बना ये पहाड, प्रिथफी की सबसे उची चोटी, Mount Everest से भी लगबग तीन गुना उचा है, और ये हमारे Solar System की सबसे उची चोटी है, अगर मंगल की धर्ती से हम अपने ग्रह प्रिथफी क देखें, तो ये कुछ इस तरह की दिखाई देती है, अब आगे की यात्रा थोड़ी सी डरावनी होने वाली है, क्योंकि अब हम Asteroid Belt में प्रवेश कर रहे हैं, जो कि मंगल और ब्रस्पती ग्रह के बीच मौजूद है, इस में मौजूद हैं बड़ी-बड़ी और विशाल जैसा कि हम जानते हैं कि साड़े-चार बिलियन साल पहले हमारे सौर मंडल में ग्रह बने, लेकिन Asteroid Belt में मौजूद ये मलबा जैसा का तैसा रह गया, Asteroid Belt में मौजूद मलबा एक प्लानेट बन सकता था, लेकिन एक बड़ी शक्ती ने इस मलबे को प्लानेट नहीं बनन दिया, जूपीटर हमारे सौर सिस्टम का सबसे बड़ा प्लानेट है और इसके धेर सारे चंद्रमा है, यह उतना बड़ा है कि हमारे सौर सिस्टम के अन्य सभी प्लानेट्स को मिलाकर भी इतना बड़ा ग्रह नहीं बनाया जा सकता, यह है जूपीटर का Great Red Spot, यह लाल धब अगर आप जूपीटर की सता पर उत्रे तो आप इसकी सता पर खड़े नहीं हो सकते बलकि सीधे इसके अंदर चले जाओगे जूपीटर जितना वॉयलेंट और विनासकारी है वहीं इसके चंद्रमा जीवन के पनपने के लिए आईडियल साबित होते हैं जूपीटर के दरजनों चंद्रमाव में से एक है यूरोपा जो की पूरी तरह बर्फ की मोटी चादर से ढखा हुआ है वैग्यानिक मानते हैं कि यूरोपा की सता पर जमी हुई बर्फ के नीचे पानी तरल रूप में मौझूद है इस पर पानी का तरल रूप में होना जीवन के होने की संभावनाओं को बढ़ा देता है हमारे सॉलर सिस्टम में दरजपती ग्रे के चंद्रमा यूरोपा पर वैग्यानिक जीवन होने की प्रबल संभावनाएं जताते हैं हमारा अगला पड़ाव है हमारे सॉलर मंडल का सबसे खोपसूरत प्लानेट सैटर्न शनी ग्रे के चल्ले इसकी सुंदरता में चार चांद लगाते हैं जो कि इसकी सता से लाखों किलोमीटर उपर तक फैले हैं शनी ग्रे को अपने सॉलर सिस्टम का ताज माना जाता है ये है शनी ग्रे का एक चंद्रमा टाइटन इसका खुद का एक एट्मोसफेर है इस पर हवा है, बारिस होती है यहां तक कि इस पर रिदूएं भी बदलती हैं इस पर नदियां और सागर मौजूद हैं ये चंद्रमा देखने में लगबग प्रित्वी की ही तरह है लेकिन इस पर जो नदियां और सागर हैं वो पानी के नहीं, बलकि लिक्विड नेचुरल गैस के हैं अगर हम किसी भी तरह इस नैचुरल गैस को प्रित्वी पर ला पाएं तो ये इतनी ज़्यादा है कि हजारों सालों तक ये हमारे शहरों को रोसन कर सकती है वैग्यानिक अनुमान लगाते हैं कि अर्बों साल बाद जब सूर्य गर्माने लगेगा और एक रेड जाइंट बन जाएगा तब टाइटन हैबिटेबल जोन में होगा उस समय टाइटन पर प्रित्वी जैसी परिस्तियां मौजूद होंगी इस वज़े से वैग्यानिक टाइटन को भविस्य की प्रित्वी मानते हैं अभी हम अपने घर से इतने दूर आ चुके हैं कि यहां से हमारी प्रित्वी एक डौट की तरह दिखाई देती है अब जैसे जैसे हम अंत्रिच की गहराई में और आगे बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे प्रित्वी हमारी आँखों से ओजल होती जाएगी हमारा अगला पड़ाव है यूरेनस प्राचीन समय में यूरेनस और नेप्चियून के बारे में कोई भी जानकारी नहीं थी जब तक कि टेलिस्कोप का अविस्कार नहीं हुआ हमारी सौर व्यवस्ता का सबसे आखरी प्लानेट है नेप्चियून हमारा सौर सिच्टम बहुत बहुत बड़ा है लेकिन नेप्चियून के बाद भी हमारा सौर सिच्टम खतम नहीं हो जाता अपने सौर सिच्टम की गहराई में हम आगे बढ़ते हैं तो हम पहुँच जाते हैं क्वेपर बेल्ट में जो पिछली asteroid belt से 20 गुना चोड़ी और 200 गुना ज़ादा फैली है ग्रहों की लिष्ट से बे दखल किया जाने वाला Pluto भी इसी क्वेपर बैल्ट का सदस्य है क्वेपर बैल्ट में asteroid belt से भी ज़ादा बड़े बड़े objects मौजूद हैं जिनकी खुद की gravity की वज़े से इनके चंद्रमा भी है चलिए क्वेपर बैल्ट को पार करके आगे चलते हैं हमारी प्रिथवी से 13 billion km दूर ये है सूरे से सबसे दूर मौजूद object सैडना ये एक bonagra है जो एक ऐसा space object है जो सबसे दूर सूरे की परिक्रमा कर रहा है इसकी खोज 2003 में हुई थी ये सूरे की एक परिक्रमा 10,000 सालों में पूरी कर पाता है चलिए अब अपने solar system से बाहर का रुख करते हैं अभी हम interstellar space में प्रवेश कर चुके हैं देखिये देखिये अंत्रिच की गहराई में ये कह ट्रेवल कर रहा है ओ ये तो वोजर वनी space craft है यही तो एक लौता space craft है जो की इंसानों दोरा बनाई गई सबसे दूर मौजूद चीज है ये प्रित्वी से अब तक 19 अरब किलोमीटर दूर जा चुका है इस space craft ने अंत्रिच के काफी सवालों से परदा उठाया है ये बंदूग से निकली बुलेट से भी 20 गुना तेज ट्रेवल कर रहा है चलिए अपनी यात्रा को और आगे बढ़ाते हैं अभी हम अपने solar system की हदों से इतने दूर आ चुके हैं कि यहां से हमारा सूरे एक आम तारे की तरह दिखाई दे रहा है लेकिन इतनी दूर से भी इसकी gravity को मैसूस किया जा सकता है क्योंकि अर्बों की संख्या में यहां पर comet को देखा जा सकता है जो सूरे की gravity से बंदे हुए हैं इन कॉमेट्स में इतना ज़्यादा पानी है कि अगर ये सब इकटे हो जाएं तो ये प्रित्वी से भी ज़्यादा बड़े और गहरे सागनों को भर दें वैग्यानिक मानते हैं कि प्रित्वी पर ज़्यादा तर पानी कॉमेट्स के द्वारा ही आया है पैंस पर्मिया त्योरी के अनुसार प्रित्वी पर जीवन कॉमेट्स के द्वारा ही धर्थी पर आया अंतरिच में तैर रही इन छोटी छोटी बरफिली चट्टानों में जीवन सूच मरूप में बैक्टीरिया की फॉर्म में मौजूद हो सकता है कॉमेट्स का एक विशाल बादल हमारे सौर मंडल को घेरे हुए है जिसे और्ट क्लाउड बोला जाता है ऐसा माना जाता है कि ये और्ट क्लाउड हमारे सौर मंडल की ग्रेविटी की आखरी सीमाओं पर है इसके बाद सूरज की ग्रैविटी कमजोर पढ़ने लगती है जिस वज़े से इसके बाद सूरज का खिंचावत बहुत कम रह जाता है अब यहां से आगे की यात्रा एक अन्नौन और रहस्यमेई स्पेस मह होगी जहां घुप अंधेरा है यहां इतना अंधेरा है कि हम अपनी आखों से भी कुछ भी नहीं देख पाएंगे यहां देखने के लिए हमें इंफ्रा रेड विजन की जरूरत पड़ेगी हम अपनी प्रिछवी से बहुत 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 दूर आ चुके हैं लेकिन ब्रम्बांड के सापेक्ष में यह हमारा एक मामूली सा स्टेप है यहां से हमें चारों और अर्बों तारे दिखाई दे रहे हैं लेकिन अभी हम सबसे नजदी की तारा मंडल की और बढ़ रहे हैं यह है हमारा पड़ोसी सॉलर सिस्टम यह हमसे इतना दूर है कि हमारे सूरे के प्रकास को इस तारा मंडल तक पहुँचने में चार पॉंट तीन सालों का वक्त लगता है इस तारा मंडल का नाम है अलफा सेंटोरी इस तारा मंडल में तीन तारों का समूव है जिनमें अलफा सेंटोरी A और अलफा सेंटोरी B तारे आपसमा बाइनरी स्टार सिस्टम के तहद जोड़े हुए हैं इस तारा मंडल में प्रॉक्सिमा सेंटोरी B नामक ग्रह मौजूद है जो प्रित्वी की ही तरह Habitable Zone में है और इस ग्रह पर Alien Life मौजूद हो सकती है चलिए अपनी यात्रा को आगे बढ़ाते हैं प्रित्वी से हम 10 प्रकास वर्ष दूर आ चुके हैं और हमारे सामने ये एक Baby Star है जिसने अभी अपना जीवन शुरू ही किया है और इस तारा मंडल में अभी ग्रहों का जन्म होना बाकी है हो सकता है कि इस तारा मंडल में किसी ऐसे ग्रह का जन्म हो जाए जो हमारी प्रित्वी की ही तरह जीवन को धारण करने योग्य हो लेकिन अभी इसमें अर्बों सालों का वक्त लगेगा वैल अपनी यात्रा को आगे बढ़ाते हैं अभी हम प्रित्वी से 20 प्रकास वर्स दूर आ चिक्वे हैं और अभी हम ऐसे तारा मंडल से होकर गुजर रहे हैं जिसका जन्म हमारे सॉलर सिस्टम के साथ ही हुआ था इस तारे का नाम है गलीज 581 और इसकी सबसे बड़ी खास बात ये है कि इस तारे का चक्कर लगा रहा है एक ऐसा ग्रह जो हमारे प्रित्वी से बिलकुल मेल खाता है और इस ग्रह पर एलियन सिवलाइजेशन होने की प्रबल संभावना है वैसे तो हमारी मिलकीवे गैलक्सी में अर्बों तारे हैं जिनकी यात्रा करना तो दूर उनको पूरे जीवन काल में गिनना भी संभव नहीं है तो चलिए अपनी यात्रा को आगे बढ़ाते हुए मिलकीवे गैलक्सी से बाहर निकलते हैं ये है हमारी मिलकीवे गैलक्सी जो अर्बों तारों का घर है जिनमें से हमारा सूरे भी एक है ये गैलक्सी इतनी विशाल है कि अगर इसके एक छोर से प्रकास ट्रेवल करे तो लाइट को भी इसके एक छोर से दूसरे छोर तक पहुँचने में एक लाख पांच अजास सासो सालों का समय लगेगा लेकिन ब्रमान्ड में मौझूद बड़ी बड़ी विशालकाय गैलक्सियों के सामने हमारी गैलक्सी कुछ भी नहीं यूनिवर्स में मिलकी वेसी भी कई गुना बड़ी गैलक्सियां मौझूद हैं तो चलिए अपने solar system और अपनी galaxy को पीछे छोड़ते हुए intergalactic space में प्रवेस करते हैं intergalactic space में प्रवेस करके हमें दूर दूर तक अर्बों galaxy दिखाई दे रही हैं लेकिन ये सभी galaxy जुन्ड में हैं और ये है हमारी galaxy का जुन्ड जिसमें हमारी galaxy milky way और अन्य पड़ोसी galaxy मौझूद है galaxy के इस छोटे से जुन्ड को local group बोला जाता है galaxy का ये local group 10 million प्रकास वर्ष में फैला हुआ है जैसे जैसे हम अपनी यात्रा को आगे बढ़ाते जा रहे हैं वैसे वैसे हमें अन्य गैलेक्सियों के जुन्ड दिखाई देते जा रहे हैं और उनमें भी हमारे local group की तरह galaxy मौझूद है galaxy के कई local groups को मिला कर एक super cluster बनता है अभी हमारे सामने जो मौझूद है वो है वर्गो सुपर क्लस्टर इसी वर्गो सुपर क्लस्टर में हमारी galaxy का local group भी शामिल है और हमारी galaxy का local group इस छोटे से patch में है अभी हम अपने घर से इतने दूर आ चुके हैं कि यहां से हम अपने सूर के तो छोड़ो यहां तक ही अपनी galaxy को भी छोड़ो हमारी galaxy का local group ही एक छोटे से patch के समान दिखाई दे रहा है कितना विशाल है न वर्गो सुपर क्लस्टर इस वर्गो सुपर क्लस्टर में 100 से ज़्यादा galaxy के local group सामिल है और यह 110 million प्रकास वर्ष में फैला हुआ है चलिए अपनी यात्रा को और आगे बढ़ाते हैं अरे यह क्या जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जा रहे हैं वैसे वैसे हमें वर्गो सुपर क्लस्टर जैसे अन गिनत सुपर क्लस्टर दिखाई दे रहे हैं इस सुपर क्लस्टर के समूग को नाम दिया गया है लैनिया केया सुपर कलस्टर और हमारा वर्गो सुपर कलस्टर यहां पर है एक छोटे से पैच के समान जिसमें हमारी गेलेक्सियों का लोकल गुरूप एक डौट की तरह भी दिखाई नहीं दे रहा ये लैनिया केया सुपर कलस्टर 520 मिलियन प्रकास वर्स में फैला हुआ है जिसमें लाखों वर्गो सुपर कलस्टर जैसे सुपर कलस्टर मौजूद है चलिए अपनी यात्रा को और आगे बढ़ाते हैं जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जा रहे हैं वैसे वैसे लैनिया केया सुपर कलस्टर भी छोटा होता जा रहा है और इतनी दूर से देखने पर लैनिया केया सुपर कलस्टर भी एक छोटे से पैच की तरह दिखाई दे रहा है ओ माई गॉड मेरा तो दिमागी घूम गया खेर अपनी यात्रा को और आगे बढ़ाते हैं ये है हमारा आपजर्वेबल यूनिवर्स जिसमें हमारा लैनिया के सुपर क्लेश्टर एक छोटे से डॉट की तरह मौजूद है लेकिन क्या यही हमारी यात्रा ख़त्म हो जाती है क्या इतना ही बड़ा है ब्रह्मांड वैल जैसा कि मैंने अभी बोला ये है अपजर्वेबल यूनिवर्स यानि ग्यात ब्रह्मांड ब्रह्मांड के बारे में हम जो भी जानते हैं वो केवल यहीं तक जानते हैं हो सकता है कि ब्रह्मांड का विस्तार आगे भी हो जो अनन्त तक चलता जा रहा हो लेकिन वहां से हम तक कोई प्रकासी नहीं पहुँच पा रहा हो जिससे हमें अब्जर्वेबल यूनिवर्स के बाहर का भी पता चल सके। वैग्यानिक ये भी अनुमाल लगाते हैं कि हो सकता है कि हमारे यूनिवर्स जैसे असंग के यूनिवर्स और मौजूद हो सकते हैं जिन में हमारा ये ब्रह्मांड एक विशाल सागर में एक छोटी सी बूंत के समान हो। खैर मल्टिवर्स यानि एक से जादा ब्रह्मांडों का अस्तित्व है कि नहीं ये कोई नहीं जानता और नहीं हमारे पास मल्टिवर्स यानि महा ब्रह्मांड के कोई सबूत हैं लेकिन ये तो ताय है कि अब्जर्वेबल यूनिवर्स ही ब्रह्मांड का अंत नहीं हो सकता इसके बाहर भी कुछ न कुछ मौझूद है जिसका हमें कोई भी ग्यान नहीं लेकिन वो क्या हो सकता है हो सकता है कि हमारा अब्जर्विबल यूनिवर्स भी महा ब्रह्मांड में एक छोटे से पैच के समान हो वेल दोस्तों आपकी ब्रह्मांड के आखरी छोटे की यात्रा कैसी रही प्लीज कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं अगर आपको ये वीडियो पसंद आये हो तो इसे लाइक करें और ऐसे ही मजेदार वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें साथी बेल आइकोन दबाएं